हेलो डियर फ्रेंड्स मैं हूँ आपका अपना दिल जीत और आज जो मैं आपके लिए बनाने वाला हूँ या आपको बना के दिखाने वाला हूँ वो आप सबका दिल जीत लेगी एक ऐसी चीज़ बनाऊंगा मैं पहले तो आप इसके colors देखें जो nature ने हमें दिया है हम उसका जितना भी शुक्रिया आदा करें वो हो बहुत कम है इत्नी चीजे हैं इतनी लजीज और इतनी है healthy हमें vegetable हैं कि अगर आप हैल् दिखाएंगे तो obvious है कि आप तो यह बहुत ही कम प्रश्पाइश बहुत ही कम आइल लेकिन जो वेजिटेबल्स होंगी वह बहुत लजीज बनेगी यह मैं आपको बना के दिखाता हूं आज और यह जो इंग्रीडियंट्स मैंने लिए हैं रेड और येलो बेल पेपर्स हैं एक अनियम है यह एक मैंने लिया है टमेटो यह है कैप्सिकम यह ब्रॉक्ली है यह पनीर भी लिया है मैंने ताके कुछ और भी इसमें वैल्यव एड की जा सके यह होगे मश्रूम्स और यह है जुकीनी का पीस तो यह तो अव्यूस है कि सभ बेल पेपर्स हैं वह हाफ अफ ते बेल पेपर आई विल यूज इच तो इन चीजों का मुझे चॉप करना है और बाद में इने स्टेर फ्राइ करना है बहुत ही कम टाइम में एक बहुत ही अच्छी चीज आपके लिए यह देखिए यह सभी जो वेजिटेबल्स हैं उनको पकाए बिना दी लेकिन यह जो कैप्सिकम है थोड़ा पकाना पड़ता है मश्रूम के पीसिज मैंने आलमोस सभी को आधा आधा कर लिया है और ब्रॉक्ली क्योंके थोड़ा टाइम ज्यादा लेगी तो यह मैंने थोड़ा इनको पतले काटा है ताके इसे पकने में करों तो यह कच्छी न रह जाए और यह जुकीनी है यह तो सच से कम टाइम में पक जाती है और यह भी हम चाहें तो इसे रौ ऐसे ही खा सकते हैं सो यह चीजे हो गई एक बड़ फिर से रिपीट कर देता हूं यह आगे मश्रूम्स ब्रॉक्ली जुकीनी कैट्सिकम टमैट प्रवाइटोज अनियन और यह पनीर के पीसिस इन्हें अब मैं आप आयल में मैं यूज कर रहा हूं इसमें औलिव आयल इससे पहले मैंने जो फेस्ट बुक पे डाली थी पोस्ट वो मैंने बटर में उनको सोटे किया था लेकिन आज मैं आज मैं आलिवाईल यूज कर रह रहना इनिमें ही मैं जो वेजिटेबल्स हैं उनने सर फ्राइ करूँ गउर इसमें सबसे बड़ी जो बात जो याद रखने वाली है पुछ यह है कि जो वेजिटेबल्स होंगी वह हमें हाई फ्लेम पे हिस इस तर फ्रिन करना है क्योंकि अगर इसे कम आंच पे रखेंगे ऐसे अपना पानी चोडेंगी और उससे जो वेजटेबल्स होंगे वो सोगी बनेंगे, भर पानी नहीं लगेंगे तो इनको पहले मैं एक बार इने फ्राइब करूंगा इस अपने शिरू हो गए है जाते मैंने कहा इस प्लेम हाई रहेगी और जिसमें भी वेज़ेबल इस प्लेम पे ही होगी एक भी बार इसमें नहीं करूंगा कि इसकी प्लेम को कम करूँ तो यह जो मुझे करना था वो हो गया अब मैं इसमें जो रज़ेबल है वो सभी आज कर रहा हूं वान बाइवान यह गई मिश्रूम यह इस जुकीनी यह समयतों यह चापिकम और यह गया इसमें समीर भी तो यह सभी चीवे इसमें है तोवी है इन्हें टॉस करते हुए ऐसे ही पकाना है थाइस लेंग अहीं जैसा कि मैंने कहां और यह इसे स्टर करते रहना है तूप करते रहना है तॉस करते रहना है जब तक यह पक न जाएं और जो आपको चाहिए वो डेश्ट तयार नहों यह इसमें कलर्फूल चीज है किसी आप रस्ट्राओं में खाएंगे तो शायद आपकी पॉकेट पे बहुत भारी कड़ेश परेगी है लेकिन अगार आप धरने पनाएंगे तो उसके तो कहीं ज्यादा सब्सक्ते में आप घर्टे ही एक इसमें एक सीटी था सब्सक्ते है और हल्डी तो यह है ही जो हल्फ पॉइंच जो अनके लिए तो बहतरीन है क्योंकि इसमें ओएल ज्यादा नहीं गया है तो पाइस ज्यादा नहीं जाएंगे तो कीप उन स्टेरेंगे टोस्तिंग एंड को कि अब थोड़ा ताइम यह लेगी और जब थोड़ा पक जाएग आद दो कि आइड करूगा जो हर्ब और पाइसिस मैंने यूज करने है अप्रोक्सिमेटल्य तो मिनित होजब है इसे स्टेर करते हुए और मैं इसमें डाल रहा हूंसपाइसिस पारके इनके पकने पर जो पाइसिस है या हर्ब्स इनका जो यह फ्लेवर हूँ आ जाए यह म अधा चब्स लिए अधा चोटा चमच वो भैब ब्लैक पैपर पाउडर, यह ब्लैक पैपर गई इसमें अधा चमच और आप मैं ढाल रहा हूं इसें सब्सक्राइब और दी जादिए राइड आएगा ही तो यह अब मैं इसमें अधा रहा हूं मिंट के लिए जो ड्राइी ज यह प्लेवर भी आएगा फ्रेश मिल्ट नहीं है यह हर्ब नहीं है और इसके बाद जाएंगे यह अधा चोटा चमच रेड़ चिली फ्लेक्स यह रेड़ चिली फ्लेक्स खा गए उसके बाद में डाल रहा हूं इसमें बिजली यह भी अधा चोटा चमच यह अधा चोटा चमच में डाल दिया बिजली और इसके बाद जाएंगे यह और गैनो यह भी अधा चोटा चमच यह थोड़ी थोड़ी चीजर सभी डालेंगे तो सभी का प्लेवर आ जाएगा इसमें कोई बहुत प्रस्विक नहीं है कि हमने यही डालना है और यह गए इसम की और दाला हूँ है इसमें यह झ्यूहि जूह है गार्लिक पॉल्डर वाल्डर कि जूत व्योर्ट डालए है लेकिन यह ध्राइ गार्लिक डाल दिया है तक इसका भी प्लेवर और यस बशुम आईड कर दी नहीं उन्ग जह भी आज़ए इसमें डिम n हाट तो जो भी चीजे आपके पास हैं उनके साथ आप ये जो स्टेर वेजी केबल है वो बना सकते हैं गड़ पे ये सभी चीजे अब इसमें एड होगी है और मैंने स्टर करके अच्छे से मिक्स कर दूगा ताकर सभी चीजों का फ्लेवर जिख है वो इसमें आए तो अच्छे से अभी भी हाई है जैसा मैंने कहा कि इसी पही पकने गाई है तो स्पाइस एड़ करने के बाद कि कुछ टाइम और लेंगे पकने में इसे पकने तक पॉंच से साथ मिनट इसे पकते हुए हो गए है और अब इससे प्राई के मार्क्स है वो आने शुरू हो गए है और इसे ही जो वेजिटेबल्स है वो फी अच्छे से ही पक गई होगी इतने ताइम में और अभी थोड़ा टाइम और एक दो मिनट क्योंकि इससे बहुत अच्छे से प्राई करना है मुझे और फिर मैं इसे सेर्व करूंगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं जो वेजिटेबल्स है वो अच्छे से स्टेर फ्राई हो गए हैं आप चाहें तो इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं लेकिन थोड़ा और अगर ट्विस्ट देना है इने स्मोकी बनाना है तो वो आपको एक ट्रिक बताता हूं जो आप चाहें तो बखते हैं नहीं तो ऐसे ही सर्व कर सकते है अगर स्टेर फ्राइबल्स को आपने स्मोकी करना है तो गैस को रखिये ँट इसे जो फ्लेवर है वो स्मोकी फ्लेवर आएगा और आप बिल्कुल घर में बैखे ही महसूस कर सकते हैं कि जैसे आप किसी रस्ट्रा में खा रहे हैं यह स्टेर फ्राई का जो प्लैटर आप वहां पे लेते हैं यह मैंने इनको दारेक्ट फ्लेम के ऊपर रोस्ट कर दिया है इसका स्मोकी ख्लेवर लाने के लिए आप ही चाहें तो यह कर सकते हैं, इसे रही ईज़ाई बट बी सेफ वन दू दू इसे रोस्ट करने के बाद मैंने फिर 15 प्लेम में डाल दिया है एक यह हल्का तर तॉस और अब मैंने सर्व करूंगा बॉल में तो लेप में दू दू दाट नाओ यह स्टेल फ्राइड वेजिटेबल्स हो गए तयार और यह इसके उपर में डाल रहा हूं हल्का सा चाट मसाला और बस इसे में आप सर्व करूंगा और आप भी इसे ट्राइ कीजिए आप बहुत लोग पूछ भी चुके हैं इसकी रस्ती भी ले चुके हैं फेस्बुक से पूछ के लेकिन यह आज मैंने आपको वीडियो ही बना के दिखा दिया है इसका आप भी ट्राइ करें बहुत ही एक healthy version है vegetables का आप इसे शाम के time snacks के तौर पर भी खा सकते हैं और जो लोग health conscious हैं उनके लिए तो इसमें जो vegetables एड किये गए हैं और जो spices सभी सभी जो हैं वो बहतरीन हैं आपको अपने दिल जी आप बताईएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी थैंक यू वेरी वेरी मच